हेलो गाइज, वेलकम तो मार यूट्यूब चैनल, आज हम लोग मैक्सवल एक्वेशन के बारे में देखेंगे और उसको इंट्रिगल फॉर्म में कैसे चेंज करना है हम लोग ये भी देखेंगे पहली मैक्सवल एक्वेशन जो हमने लिए है, वो है डाइज़ेंस अफ डी इस इकोल टू रो यह कहलो डाइज़ेंस अफ इस इकोल टू रो अपॉन एपसाल नोट यह जो मैक्सवल एक्वेशन एक गॉस लॉफ इलेक्रोस्टेटिक का फॉर्म है, यहाँ पे डी जो है डिस्प्लेस्मेंट डेंसिटी को और रो जो है वॉल्यम चार डेंसिटी को दिखाती है इसको इंट्रीगल फॉर्म में चेंज करने के अगर हम बात करते हैं तो इस इंट्रीगल फॉर्म में चेंज करने के लिए आप क्या कीजिए, दोनों तरफ वॉल्यम इंट्रीगल ले लीजिए, वॉल्यम इंट्रीगल लेने के बाद यह हो जाएगा, वॉल्यम इंट्रीग of d dot ds और यह इसके equal होगा volume integral of rho dv के तो होगा आया हमारा surface integral of d dot ds is equal to volume integral of rho dv rho जो है volume charge density जब आप इसे solve करेंगे तो हमें q के equal मिल लेगा यह थी है हमारी Maxwell की पहली equation Maxwell की दूसरी equation के अगर हम बात करें तो Maxwell की दूसरी equation है divergence of b is equal to 0 यह जो है gauss law of magnostatic का form है यहां पर b जो है magnetic field है यह से magnetic field density भी कह सकते हैं मैं आपको यह चीज बताओं यहां पर जो divergence of b is equal to 0 का मतलब है कि आपने क्या करा कोई surface है इस surface में यहां से जितनी magnetic field line पास करी उतनी ही यहां से क्या होती है हमारी immerse route होती है तो हमारी total changes के अंदर यह कहलो इस पूरे उसमें magnetic field line का या बी का वो क्या है 0 यानि कि हमारा क्या है divergence of b is equal to क्या है 0 के equal है यहां पर यह है हमारा इसका मतलब या change in b is equal to 0 है इसे integral form में change करने के लिए आप जैसे same हमने उपर करा था दोनों तरफ क्या करेंगे volume integral ले ले लेंगे gauss division theorem apply करेंगे तो हमारा आएगा b ds is equal to 0 हमें b का एक formula पता है mu not h के equal होता है b तो यहां पर यह क्या है mu not h के equal है mu not h ds is equal to 0 mu not constant है इधर जाके 0 हो जाएगा तो हमारा आएगा surface integral of h ds is equal to 0 यह रही है हमारी दो gauss equation अब हम third की बात करते हैं third जो maxwell equation है वो हमारी कहती है curl of e is equal to minus del b upon del t यह जो है faraday law of electromagnetic induction का एक mathematical form कह लीजिए e जो है electric field density है यहां पर इसको अगर integral form में change करना है तो अभी तक जैसे हम दोनों तरफ क्या कर रहे थे volume integral ले रहे थे अब हम दोनों तरफ surface integral लेंगे और हमारा आएगा surface integral of e dot ds is equal to minus del b upon del t into ds अब क्या कर सकते हैं जी curl वाला part है क्या क्या सफेस इंटरीगर है इसमें stroke अप्लाई करके हम इसे क्या कर सकते हैं line integral में change कर सकते हैं तो हमने क्या करा the left hand side में stroke क्यूरं लगाई और यह आई हमारा line integral e dot dl इससे हमारा बना line integral e dot dl is equal to यह जो यहाँ पर partial integration है यह हम partial derivative है partial derivative को integration से बहाल ले लेंगे तो हमारा आगा minus del over del t surface integral of b dot ds यह रही है हमारी Maxwell की third equation fourth equation जो है हमारा actual में ampere circular lock की modified form है यहाँ पर यह capital H है यहाँ पर यह capital H होना था capital H जो है magnetic fill intensity को दिखाता है J जो है current density को दिखाता है del d over del t जो है यह displacement current density को दिखाता है इसके integral form में change करने के लिए same उपर की तरह हम दोनों तरफ क्या करेंगे surface integral ले लेंगे surface integral लेने के बाद stroke theorem apply करेंगे stroke theorem apply करने के बाद हमारी पास आएगा line integral of h dot dl is equal to surface integral of J plus del d over del t into ds अब आप B का formula काज़ जीजे mu not h तो हमारा h जो है B में change होएगा B over mu not mu not इदर हमारा left hand side से right hand side में जाएगा तो यही बनेगा हमारा line integral B dot dl is equal to mu not surface integral of J plus del d over del t into ds यह थी हमारी Maxwell की चार equation अगली वीडियो में हम लोग एक नई topic के संग मिलेंगे और आप मुझे बता सकते हैं कि आपको जिस चीज में problem है वो आप मुझे से share कर सकते हैं मैं आपको उसकी वीडियो प्रोवाइट करने के लिए पूरी help करूंगे तब तक के लिए take care, bye bye